मुझे एक सवाल लोग लगातार पूछते रहते हैं और वो सवाल ये है कि अगर इकोनॉमी का हालत ऐसा है तो स्टॉक मार्केट ऐसे ऊपर कैसे जा रहा है? क्योंकि आप सिर्फ सेंसेक्स देख लीजिए, मार्च के अंत से लगभग 23 मार्च तक से अगर हम ले और आज तक ले ले तो सेंसेक्स लगभग डबल हो चुका है। मतलब आपने उस वक्त अगर एक लाख रुपए सेंसेक्स में लगाया होता तो आज आपके लगभग दो लाख रुपए हो चुके होते। इसी बीच हमारी इकोनॉमी आप जानते हैं धस गई है और अगर सौ रुपए हमारी इकोनॉमी थी तो आज अभी तक वो नब्बे पे उतर आई होगी लगभग। खैर, लोगों का सवाल ये है कि ऐसे कैसे हो रहा है। बहुत लोग ये भी कहते हैं कि अगर स्टॉक मार्केट ऐसे ऊपर गया है या तो वो एक गुब्बारे के तरह फूल रहा है, और जैसे गुब्बारे में आप कभी भी अगर सुई लगा दे या वो गुब्बारा कभी भी ज़्यादा फूल जाए तो फट जाता है, उसी तरह स्टॉक मार्केट भी फूले फटेगा क्योंकि वहां पर जुआ चल रहा है। बाकी लोग ये भी कहते हैं कि भैया अगर स्टॉक मार्केट ऊपर जा रहा है इसका मतलब इकोनॉमी का हालत अच्छा है। जो सारे अर्थशास्त्री कह रहे हैं कि इकोनॉमी बहुत खराब है, ये कुछ नहीं बिक रहा है, ये नहीं हो रहा है, ये गलत है क्योंकि नहीं तो स्टॉक मार्केट ऊपर क्यों जाता। खैर, ये दोनों अगर हम देखें दोनों गलत है और मैं आज हिसाब लगाऊंगा कि क्यों स्टॉक मार्केट ऊपर जा सकता है जब इकोनॉमी की हालत बुरी हो, तब भी स्टॉक मार्केट दोगुना हो सकता है। देखते रहिए इस एपिसोड को। आप सोच रहे होंगे कि ये सारी किताबें क्यों हैं यहाँ पर। ये सारी जो किताबें आप देख रहे हैं ना, ये सारी किताबें स्टॉक मार्केट पे किताबें हैं और ये सारे बड़े-बड़े स्टॉक मार्केट के गुरुओं के किताबें हैं, जैसे कि वॉरेन बफेट पर किताब है, ये है पीटर लिंच जी का किताब है। पीटर लिंच बहुत ही बड़े स्टॉक मार्केट के फंड मैनेजर थे और उनका रिकॉर्ड बहुत अच्छा था। इन सारे किताबों में एक चीज आपके सामने आएगा और वो है कि अगर आप स्टॉक मार्केट में पैसा लगाना चाहते हैं तो आपको पैसा ऐसे कंपनी पे लगाना चाहिए जिसका बिजनेस अच्छा बढ़ रहा हो। और बिजनेस अच्छा बढ़ रहा हो का मतलब क्या है? बिजनेस बढ़ रहा हो मतलब उनकी जो बिक्री है वो बढ़ रही हो, लेकिन सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा स्टॉक मार्केट में जो देखा जाता है वो है मुनाफा, प्रॉफिट कितना हो रहा है। तो अगर एक कंपनी का मुनाफा कम है, वो बहुत बड़ा कंपनी भी हो लेकिन उसका स्टॉक गिरता रहेगा, और अगर छोटी कंपनी की भी मुनाफा बढ़ती रहे और अगर छोटी कंपनी का मुनाफा बढ़ने का चांस आगे और भी बढ़ते तो उसका स्टॉक प्राइस बढ़ता रहता है। खैर, अब सवाल यह है कि हमारे देश में क्या हो रहा है, और इसको समझने के लिए मैं आपको कुछ उदाहरण दूंगा। सबसे पहले फिर से याद दिला दूं जो मैंने वीडियो के शुरू में कहा था कि हमारे देश में क्या हुआ है कि सेंसेक्स, जो कि एक तरीके का एक इंडिकेटर है, सूचकांक है हमारे देश के स्टॉक मार्केट का, वो मार्च के अंत से अभी तक लगभग डबल हो गया है, दोगुना हो गया है। लेकिन इसी बीच हमारी इकोनॉमी जो है, GDP जो है, देश की कुल नेशनल इनकम, कुल आय देश की, वो 10% के आसपास घट गई है। ये कैसे हुआ, इसको समझने के लिए हमें एक चीज समझना पड़ेगा। उदाहरण के साथ बोलता हूं कि सोचिए आप कि पहला साल, जिसको मैं ईयर वन कह रहा हूं, साल नंबर वन, हाँ, साल नंबर वन में हम सोच लेते हैं कि देश में सिर्फ फैक्ट्रियां हैं और कुछ नहीं है। मैं समझाने के लिए एक सिंपल तरीके से आपको समझा रहा हूं कि साल नंबर वन में सौ रुपए की कुल आमदनी सभी फैक्ट्रियों की हुई, और सभी फैक्ट्रियों की कुल आमदनी मतलब देश की कुल आमदनी, आप समझ लीजिए ऐसा है, सौ रुपए, ठीक है, सौ रुपए कुल आमदनी है। उसमें उस सौ रुपए में से अब जो बिजनेस के मालिक हैं, जो कि पूंजीपति है, जो कॉर्पोरेट है, उनको साठ रुपए मिला। हाँ, साठ रुपए उनको मिला है, और जो लोग उनके लिए काम करते हैं उनको चालीस रुपए, ठीक है, सौ रुपए कुल आय, साठ रुपए बिजनेस वालों को और चालीस रुपए जो लोग काम करते हैं उनको मिला है। अब ईयर टू यानी कि अगले साल में क्या हुआ है कि अगले साल में जाके कुल आय गिरकर सौ से नब्बे पे आ गई, ठीक है, सौ से नब्बे पर कुल आय आ गई है। लेकिन ये जो नब्बे है, साठ रुपए वाला जो प्रॉफिट था, जो बिजनेस ओनर्स यानी जो मालिक है उनको मिल रहा था, उनका आय सत्तर हो गया। इस नब्बे का भाग सत्तर उनको मिल रहा है, और जो काम करते हैं उनका घट के बीस पे आ गया है, ठीक है। आप देखिए फिर से मैं बताता हूं, जो सौ था वो नब्बे हो गया है, और जो साठ था वो सत्तर हो गया है, और जो चालीस था वो आधा बीस पे आ गया है। अब मैंने आपको शुरू में क्या कहा, मैंने आपको शुरू में कहा कि स्टॉक मार्केट में लोग क्या देखते हैं, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टर देखते हैं कि ये मुनाफा कितना है, मुनाफा कितना है, क्या मुनाफा बढ़ रहा है। और एक और चीज आप देखेंगे कि स्टॉक मार्केट में जब भी कोई कंपनी अनाउंस करता है कि हमने इतने लोगों की छटाई कर दी, इतने लोगों को भगा दिया, और हमारा जो कुल खर्चा वेजेस पे या सैलरी पे यानी कि मजदूरी और वेतन पे जितना खर्चा है वो कम हो गया है, जैसे मैंने बताया चालीस से बीस पे आ गया है और हमारा मुनाफा बढ़ गया है, तब स्टॉक मार्केट में क्या होता है कि लोग वो स्टॉक को खरीदने जाते हैं। वो कहते हैं ये बिजनेस अच्छा है, इनकी आमदनी, कुल आमदनी कम हो गई होगी लेकिन इनका प्रॉफिट बढ़ गया क्योंकि इन्होंने खर्चा कम कर दिया है अपना। खैर, अब हमारे देश में क्या हुआ है, क्या ऐसा ही बिल्कुल हुआ है? देखिए आप, मैंने आपको बताया कि मार्च से लेके अगर हम दिसंबर तक का देखें तो लगभग 10 प्रतिशत हमारे देश की आमदनी कम हो गई है, GDP घट गई है आज के पैसों में। आ, तो वही हुआ, 190 हो गया। लेकिन क्या हुआ है कि सीएमआई यानी कि centre for monitoring Indian economy, इन्होंने लगभग 4300 कंपनियों की जो आय है उसका विश्लेषण किया है। और ये विश्लेषण में हम मार्च से सितंबर का एंड ले सकते हैं क्योंकि इसी का रिजल्ट आया है। और उसमें आप अगर देखें तो प्रॉफिट यानी मुनाफा का जो पार्ट है, प्रॉफिट जाकर बढ़ गया है, 750 प्रतिशत बढ़ गया है। मार्च में जिन कंपनियों का जितना प्रॉफिट था, हाँ, वो बढ़कर 750 प्रतिशत बढ़ गया है। और जो आ, वो पैसे लोगों को दे रहे थे, जिसको हम वेज बिल कहते हैं, जिसमें आएगा सारे वेतन आएंगे, जितनी भी मजदूरी मजदूरों का है, चाहे वो मैनेजर हो जिसका भी हो, वो सिर्फ दो परसेंट बढ़ा है। एक तरफ प्रॉफिट 750 परसेंट और एक तरफ जो वेज बिल है यानी मजदूरी है सिर्फ दो परसेंट। अब आप देखिए कि कुल आमदनी उनकी नौ परसेंट घट गई है। ये भी हुआ है कि कुल आमदनी नौ परसेंट घट गई है। तो बिल्कुल जिस तरीके से हमारी GDP घटी है नौ से दस प्रतिशत, वैसे ही कुल आमदनी घट गई है, लेकिन प्रॉफिट का भाग 750 परसेंट बढ़ गया है और जो वेजेस है यानी कि मजदूरी है उसका भाग सिर्फ दो प्रतिशत बढ़ा है। अब हम इसमें से क्या करते हैं, जो महंगाई दर है उसको हटा देते हैं। दिसंबर के एंड तक महंगाई दर लगभग छः परसेंट के आसपास था और उससे पहले और भी ज़्यादा था। तो अगर मैं महंगाई दर ले लूँ, पाँच प्रतिशत भी ले लूँ, हाँ पाँच प्रतिशत भी अगर मैं महंगाई दर ले लूँ तो क्या हमको मिल रहा है कि जो 750 के आसपास जो प्रॉफिट ग्रोथ है, प्रॉफिट बढ़ा है इस बीच, वो 745, 743 पे उतर रहा है, है ना। 740 आप ले लीजिए, वहां पे आ गया है। लेकिन जो वेतन लोगों को मिल रहा है, मजदूरी लोगों को मिल रहा है, दो प्रतिशत से घटकर वो पांच परसेंट इसमें से हटा दीजिए, माइनस थ्री परसेंट, यानी कि असल तौर पे मतलब महंगाई दर को हटाकर अगर हम देखें तो वेतन और मजदूरी का जो शेयर है वो दो तीन प्रतिशत नेगेटिव में चला गया है, कम हो गया है, असल आमदनी लोगों की कम हो गई है। अब आप देखिए कि स्टॉक मार्केट क्या करता है, स्टॉक मार्केट प्रॉफिट के पीछे भागता है, मुनाफे के पीछे भागता है। अगर मुनाफा इस तरह बढ़ा है मार्च और सितंबर के बीच में, और वो लगभग दिसंबर में भी चलता रहा है, क्योंकि आप जानते हैं कि दिवाली दशहरा के टाइम में बहुत अच्छी बिक्री हुई है, अगर इस तरीके से बढ़ा है तो स्टॉक मार्केट तो बढ़ेगा ही ना, मुनाफा बढ़ा है इसलिए। स्टॉक मार्केट ये नहीं देखता है कि लोगों की आमदनी, बाकी लोगों की आमदनी कितनी हुई है। स्टॉक मार्केट देखता है कि जो कॉर्पोरेट है, जो बिजनेस की मा, के मालिक है, उनकी आमदनी बढ़ी है या नहीं। और हम कहीं पे भी अगर देखेंगे, बाकी सारा रिपोर्ट जो हमें पता चल रहा है उससे भी हमें पता चल रहा है कि कोविड के बीच जो सबसे अमीर है वो ज़्यादा अमीर हो गए हैं और बाकी लोग पहले से गरीब हो गए हैं। इसलिए स्टॉक मार्केट अमीरों को एक तरीके से रिवॉर्ड कर रहा है। स्टॉक मार्केट उनको और भी ज़्यादा पैसे दे रहा है, उनका स्टॉक खरीद कर और स्टॉक प्राइस ऊपर जा रहा है। दो तीन और कारण है, वो भी मैं आपको बता दूं। एक बड़ी बात यह है कि आप देखिए कि अगर अमीरों के पास संपत्ति आई है, लेकिन पूरे देश में क्या हुआ है, माफ कीजिएगा कप थोड़ा हिल गया है, लेकिन अमीरों के पास ज़्यादा संपत्ति आ गई है और पूरे देश में क्या हो रहा है, पूरे देश में कुल आय कम हो गई है। तब जो बिजनेस के ओनर है वो क्या करते हैं, वो चीज़ें बेचते हैं या कोई सेवा बेचते हैं, आपको खरीदने वाला लोग नहीं है, तो वो क्या करेंगे, वो नई कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे। नई इन्वेस्टमेंट इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि ज़्यादा इन्वेस्ट करके क्या होगा, खरीदने वाला तो कोई है नहीं। तो अब वो दो ही चीज़ कर सकते हैं अपने पैसे से। एक तो जो शेयर होल्डर है उनको वो पैसा वापस कर सकते हैं, ये लगातार होता है, हर साल होता है। प्रॉफिट का एक पार्ट शेयर होल्डर को दिया जाता है जिसको हम डिविडेंड कहते हैं। डिविडेंड ज़्यादा दे देंगे क्योंकि इन्वेस्टमेंट करने का और आ, कोई तरीका नहीं है। दूसरी चीज़ वो क्या करेंगे, शेयर वापस खरीद लेंगे, लोगों से शेयर वापस खरीदेगी कंपनी अपना जो कैश है वो देकर। ये भी हो रहा है। अब दोनों चीजें जब होती है तो स्टॉक का दाम बढ़ता है, तो ये भी एक कारण है कि स्टॉक के दाम बढ़ रहे हैं। तीसरी बड़ी बात यह है कि जब देश में रिसेशन यानी मंदी आई, तब से आरबीआई क्या कर रही है कि इंटरेस्ट रेट यानी ब्याज दर बहुत नीचे रख रही है। अब ब्याज अगर कम होगा तो क्या होगा, एक तो बहुत आसानी से आप पैसा उठाकर मार्केट में लगा सकते हैं, उधार लेकर। सौ रुपए उधार ले लिया आपने, आपको पता है कि एक साल बाद सौ रुपए पे आपको सिर्फ पाँच रुपए इंटरेस्ट देना है, एक सौ पाँच देना है। आपने मार्केट में लगाकर उस पर एक सौ बीस रुपए, एक सौ तीस रुपए कमा लिए, पच्चीस रुपए आपके बन गए, पाँच रुपए आपने वापस कर दिए। एक और कारण है, जब ब्याज दर कम होता है तो क्या होता है, सोचिए कि आपने सौ रुपए का कोई चीज आज खरीदा है और एक साल बाद आपको, अगर आप बैंक में रखेंगे फिक्स डिपॉजिट में, तो एक साल बाद आपको छह परसेंट पे एक सौ छह रुपए मिलेंगे। लेकिन अगर वही चीज, वही चीज अगले साल एक सौ दस रुपए का क्या हो गया, हो गया तो क्या होगा, आपका घाटा है ना बैंक में रख के।
क्योंकि आप जब 106 रुपए निकाल के खरीदने जाएंगे वही चीज 110 रुपए का हो गया है ना। तो यानी महंगाई दर अगर ब्याज दर से ज्यादा हो तो बैंक में कोई पैसा रखना रखना नहीं चाहता है, वो कहीं और उस पूंजी की निवेश करेगा। और वो पूंजी के निवेश करने का जगह क्या है, मैंने बताया फैक्ट्री में लगा के कोई फ़ायदा नहीं है, ऑफिस बड़ा खरीद के कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि खरीदने वाली चीज़ें चीज़ों को खरीदने वाले लोग नहीं हैं। तो फिर आप वापस स्टॉक मार्केट में पैसा डालेंगे। जिनके पास पैसा है उनका निवेश करने का सिर्फ एक ही जगह है, स्टॉक मार्केट, और इसलिए स्टॉक मार्केट ऊपर जा रहा है। जी हाँ, स्टॉक मार्केट ऊपर जा रहा है, इसमें कोई गुब्बारे की बात नहीं है। स्टॉक मार्केट ऊपर जा रहा है क्योंकि कंपनियों की प्रॉफिट बढ़ गई है, मुनाफा बढ़ गया है, और कहीं निवेश करने का है नहीं तो स्टॉक मार्केट में पैसा लोग डाल रहे हैं। और साथ में यह भी सही है कि स्टॉक मार्केट के ऊपर जाते जाते लोगों की, बाकी लोग जो जिनके पास पूंजी नहीं है, जो कंपनी के मालिक नहीं है, जो बिजनेस वाले नहीं है, उनकी आय घट गई है, इसलिए इकॉनमी घट रहा है। ये कितने दिन चल सकता है पता नहीं, किसी को नहीं पता ये कितने दिन चल सकता है। हाँ, एक पॉइंट जरूर आएगा जब मुनाफा घटने लगेगा, क्योंकि खरीदार कोई नहीं होंगे, क्योंकि बिजनेस वाले कम हैं और काम करने वाले ज़्यादा, खरीदार जब कोई नहीं होंगे तो क्या होगा, मुनाफा भी घटने लगेगा और फिर स्टॉक मार्केट करेक्शन की ओर जाएगा। ये हो सकता है, लेकिन कब होगा किसी को नहीं पता। और हमें हिस्ट्री, इतिहास से जो पता चलता है, ऐसा जो चीज़ है ये बहुत दिनों तक भी चल सकता है। स्टॉक मार्केट में किसी को कुछ नहीं पता कब क्रैश आएगा और कब ऊपर जाएगा। यही है स्टॉक मार्केट का हिसाब और यही है कि इकॉनमी नीचे, स्टॉक मार्केट ऊपर जाने का हिसाब किताब। आज का एपिसोड यहीं तक।